Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों काफ़ी दिनों से जब से यूपी बीएड का फॉर्म फिलअप हो रहा था, लगातार सब लोग के अंदर क्यूरियोसिटी थी कि जल्दी जल्दी पूरे फॉर्म फिलअप कर दे। क्यों? क्योंकि अगले साल से हमारा चार साल का बीएड कार्यक्रम हो जाएगा। और ये भी इंपॉर्टेंट है, बीएड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि प्राइमरी में भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल किया जा रहा है, बीएड को भी उसमें शामिल किया गया है, तो इस वजह से ज़्यादा लोग फॉर्म भरे हैं इस बार रिकॉर्ड तोड़। तो उसी को आगे रखते हुए कि बारहवीं के बाद अब चार वर्षीय बीएड कार्यक्रम के नियम जारी हो चुके हैं, इसके बारे में पूरी ऑथेंटिकेट करेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए इस वीडियो पे और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करते रहिए। और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है हमारे पास न्यूज़पेपर अमर उजाला का, और इसमें लिखा हुआ है बारहवीं के बाद चार वर्षीय बीएड का पाठ्यक्रम के नियम जारी, बारहवीं में कम से कम पचास प्रतिशत अंक आने पर ही कर सकेंगे ये कोर्स। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक में शिक्षक बनने के लिए ये कोर्स है। तो बारहवीं के बाद चार वर्षीय बीएड का पाठ्यक्रमों के नियम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटीई ने जारी कर दिए हैं। एनसीटीई ने दो नए कोर्स शुरू किए हैं। इन कोर्सेज़ की पहली अधिसूचना को सरकार ने संशोधित कर दिया है। अभी तक प्री प्राइमरी से प्राइमरी स्तर के से शिक्षण के लिए डीएलएड जरूरी था। अपर प्राइमरी में सेकेंडरी स्तर तक शिक्षण के लिए बीएड करना अनिवार्य था। इस बीच एनसीटीई ने चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम यानी I E T I E T E P शुरू करने का ऐलान किया था। इसकी अधिसूचना जारी करते हुए एनसीटीई ने मान्यता के आवेदन भी मांग लिए थे। इस बीच इसी वजह से प्रक्रिया रोक दी गई थी किसी कारणवश। अब सरकार ने एक्ट में संशोधन करते हुए अधिसूचना जारी की है। एक I T E P pre primary से प्राइमरी स्तर पढ़ाने के लिए होगा, जबकि दूसरा I T E P course upper primary से सेकेंडरी स्तर तक पढ़ाने के लिए होगा। दोनों ही पाठ्यक्रमों की अवधि चार वर्ष की होगी और इनमें बारहवीं के बाद दाखिला मिलेगा। इन पाठ्यक्रमों के लिए ग्रेजुएशन की ज़रूरत नहीं होगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि जो भी कॉलेज में बीएड चल रहा था, चाहे आपका बीटीसी चल रहा था, अब हर कॉलेज में कक्षा बारहवीं के बाद से जो बच्चे हैं बारहवीं पास करते हैं कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ, तो उनके लिए अलग से सीट का भी निर्धारण कर दिया गया है। तो प्रत्येक कॉलेज में मिलेंगी पचास सीटें। एनसीटीई की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक आईईटीपी के लिए एक यूनिट पचास सीटों की होगी। बीएड एमएड वाले संस्थान को इस कोर्स के लिए 500 वर्ग मीटर भूमि और 400 वर्ग मीटर बिल्डिंग तैयार करनी होगी। किसी नए संस्थान को यह कोर्स संचालित करने के लिए बीए, बीएससी, बीकॉम जैसे कोर्स के साथ ही कोर्स मिलेगा। इसके लिए उन्हें कम से कम 3000 वर्ग मीटर भूमि खरीदनी होगी। यह माना केवल 50 सीटों के लिए है। एक कॉलेज सबसे अधिक इससे अधिक सीटें भी ले सकता है, जिसके हिसाब से भूमि और इमारतें की सीमा बढ़ाई जाएगी। तो कॉलेजों के लिए है, लेकिन पचास सीटें आपकी वहीं होंगी जहाँ पे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज चल रहे हैं, उन्हीं में ये पचास कोर्सेज और इंटीग्रेट करके जोड़ के ये आपका चार वर्ष का कक्षा बारहवीं के बाद से इंटीग्रेटेड कोर्स कराया जाएगा। तो यहाँ पे आपके एक साल की बचत होगी। जैसा आप अभी ग्रेजुएशन स्तर पर तीन साल ग्रेजुएशन करते थे, फिर दो साल का बीएड कार्यक्रम करते थे, तो आपके टोटल हो जाते थे पाँच साल। लेकिन अब आप इंटीग्रेटेड बीएड करेंगे तो आपके लगेंगे टोटल चार साल, जिसमें आपको ग्रेजुएशन स्तर पर भी आपको डिग्री में अवेलेबल हो जाएगी और आपका बीएड पाठ्यक्रम भी तैयार कर लेंगे आप इस कार्यक्रम से। तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट थी, बने रहिए हमारे साथ। अगली न्यूज़ अपडेट के लिए Rai Educational को सब्सक्राइब करते रहिए और वीडियोस को शेयर करते रहिए। God bless you all, thank you so much.